Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK study info. Finally यहाँ पर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। J and K education department jobs निकल कर आ चुके हैं। Ten plus two lecturer vacancies 2024 out की गई हैं। फाइनली एक गुड न्यूज़ है बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। डिस्ट्रिक्ट वाइज आपकी वैकेंसीज रहने वाली हैं। 748 पोस्टें निकल कर आ चुकी हैं। अप्लाई कैसे करना है, सब्जेक्ट वाइज आपकी वैकेंसीज रहने वाली हैं, किस किस सब्जेक्ट के लिए कौन कौन सी वैकेंसीज हैं, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आ चुके हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप किस डिवीजन किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्ट्रिक्ट वाइज कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट के लिए वैकेंसीज हैं और सब्जेक्ट वाइज ऊपर सब्जेक्ट मेंशन किया गया है, साइड में सीरियल में यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्ट्रिक्ट मेंशन किया गया है। अनंतनाग के लिए टोटल वैकेंसीज 142, बारामूला के लिए 115, बांडीपुरा के लिए 70, बडगाम के लिए 65, गांदरबल के लिए 36, कुलगाम के लिए 58, इसी तरह कुपवाड़ा के लिए 148, पुलवामा के लिए 63, शोपियां के लिए 25 और श्रीनगर के लिए 26। ये टोटल वैकेंसीज 748 वैकेंसीज हैं। इसी तरह बात करेंगे जम्मू डिवीजन की भी, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे किस किस सब्जेक्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। इसी तरह अगर हम यहाँ पर अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे, बॉटनी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, केमिस्ट्री में 10 वैकेंसीज, इसी तरह कॉमर्स में 8, इकोनॉमिक्स में 9, एजुकेशन में 11, ईवीएस में 5, इंग्लिश में 19, जियोग्राफी में 4, हिस्ट्री में 9, कश्मीरी में 2, मैथमेटिक्स में 13, फिजिक्स में 7, पॉलिटिकल साइंस में 10, सोशलॉजी में 9, उर्दू में 15 और ज़ूलॉजी में 11। ये सब्जेक्ट जो यहाँ पर मेंशन किए गए हैं इनमें वैकेंसीज अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज निकल कर आ चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो फुल नोटिफिकेशन मेंशन की गई है। Government of Jammu and Kashmir, directorate of school education Kashmir, इनकी तरफ से एडवर्टीजमेंट निकल कर आ चुकी हैं। जैसे कि आपको मालूम होगा कुछ दिन पहले ही मैंने अपलोड किया था, आपको अपडेट दी थी कि ये वैकेंसीज आने वाली हैं। Subject advertisement notice for hiring of cluster resource coordinators for teaching support academic session 2024-25। बहुत सारे हाई स्कूल्स में, हायर सेकेंडरीज में, कश्मीर डिवीजन में ये वैकेंसीज निकल कर आ चुकी हैं, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। इसी तरह टर्म्स और कंडीशंस दी गई हैं। ये जो वैकेंसीज हैं इनके लिए आपकी सैलरी 25,000 पर मंथ रहने वाली है और ये 31 मार्च 2025 तक एकेडमिक सेशन टेम्पोरेरी बेसिस पर रहने वाली हैं। याद रखना जो टेम्पोरेरी बेसिस पर पोस्टें होती हैं इनके लिए भी अप्लाई किया करो ताकि आपको जो फ्यूचर में परमानेंट कोई पोस्टें ऐसी आती हैं उसके लिए फिर एक्सपीरियंस मांगी जाती हैं। इन पोस्टों की वजह से आपको एक्सपीरियंस मिलती हैं। जो ये टेम्पोरेरी बेसिस पर पोस्टें होती हैं इनकी वजह से आपको एक्सपीरियंस मिलती हैं, जो एक्सपीरियंस आपको काम आती है आगे। इसी तरह यहाँ पर अलग अलग एज रिलैक्सेशन दी गई है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर अपर एज लिमिट कितनी रहने वाली है, अपर एज लिमिट 40 ईयर्स। यहाँ पर आप देख सकते हो not born one one two thousand six और not born before one one nineteen eighty five. इसी तरह कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं, एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे सबमिट करना है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो domicile certificate, date of birth certificate, PG final marks card, MPhil certificate जहाँ पर एप्लीकेबल होगा, पीएचडी सर्टिफिकेट जहाँ पर भी एप्लीकेबल होगा, नेट सेट सर्टिफिकेट जहाँ पर भी एप्लीकेबल होगा, और बाकी आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स देख सकते हो कि कौन से डॉक्यूमेंट्स। याद रखना इनके लिए आपको मेरिट बेस्ड सिलेक्शन रहती है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग कट ऑफ रहता है सब्जेक्ट वाइज, और आपको मेरिट बेस्ड पर जो आपको पीजी में मेरिट है उसी बेस्ड पर आपकी सिलेक्शन रहती है। अप्लाई आपको कैसे करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट www.itdesk.com, यहाँ पर आपको जाना है और वहां पर आपको अपना फॉर्म सबमिट करना है ऑनलाइन। इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ पर देख सकते हो, आज से फॉर्म आपके अप्लाई होने वाले हैं, सबमिट होने वाले हैं और लास्ट डेट थर्टीएथ जून 2024 रहने वाला है। जितने भी स्टूडेंट्स कश्मीर डिवीजन के हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, इनके लिए वैकेंसीज निकल कर आ चुकी हैं। मैं आपको यहाँ पर फुल प्रोसीजर दिखाऊंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, आपका जो लास्ट डेट रहने वाला है वो थर्टी जून रहने वाला है। और सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर आप देख सकते हो, पीजी को आपको 85 पॉइंट्स मिलने वाले हैं, नेट सेट को 3 पॉइंट्स, एमफिल को 5 पॉइंट्स, पीएचडी को 8 पॉइंट्स और publication national and international level को 4 पॉइंट्स। यही टोटल आपके 100 पॉइंट्स मिलते हैं। अब वेटेज की अगर हम बात करेंगे, ज़्यादातर वेटेज पीएचडी और एमफिल कैंडिडेट्स को भी मिलने वाली है। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, 8 पॉइंट्स उनको मिलने वाले हैं, ज़्यादातर पॉइंट्स उनको ही मिलने वाले हैं। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है आज ही। ऑलरेडी मैंने आपको अपडेट दी थी कि ये नोटिफिकेशन जल्दी ही आने वाली हैं, तो आज से आप अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। ये कश्मीर डिवीजन के लिए नोटिस जारी की गई है। इसी तरह जम्मू डिवीजन की भी जल्दी ही अपलोड होने वाली हैं, जल्दी ही उनकी भी नोटिफिकेशन आने वाली है। अब आपको कैसे अप्लाई करना है, आपको सबसे पहले गूगल पर जाना है, वहां पर आपको सर्च करना है, जो कि मैंने आपको अभी दिखाया कौन सी वेबसाइट है, कहां पर आपको जाना है, ये आप यहां पर देख सकते हो, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है। या आप direct directorate of school education Kashmir search कर सकते हो गूगल पर, वहां पर जो ही आप जाओगे मैं आपको दिखाऊंगा बाकी फर्दर क्या करना है। वहां पर जो ही आप वेबसाइट पर क्लिक करोगे, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आपके सामने D S Kashmir official website open होगी, इसका होम पेज। तो आपको यहाँ पर ऑर्डर और नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। जो ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने न्यू इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो notification number six desk of 2024 dated 19/6/2024 advertisement notice, तो आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हो।
अप्लाई here पर आप क्लिक कर सकते हो। जो ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो hiring of CRCs for teaching support, तो अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी जाएगी, ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, आपने स्क्रॉल डाउन करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जो ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, scroll down, accept and continue, उसके बाद यहाँ पर लोडिंग आएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, तो आपके सामने यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल सिक्स स्टेप्स है। ये सिक्स स्टेप्स आपको यहाँ पर फिलअप करने हैं, जिसमें पहला स्टेप है आइडेंटिटी, दूसरा स्टेप है पर्सनल डिटेल्स, तीसरा स्टेप है एड्रेस, फोर्थ स्टेप है क्वालिफिकेशन, फिफ्थ स्टेप है जो डॉक्यूमेंट्स आपको मांगेंगे अपलोड करने, और सिक्स्थ स्टेप डिक्लेरेशन। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले ईमेल, उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, इसी तरह उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। ये ऐसे ही आपको सिक्स स्टेप्स फॉलो करने हैं, कंटिन्यू करने हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। यहाँ से आप अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। ये एक बड़ी अपडेट है, बड़ी अपॉर्चुनिटी है बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। ये टेम्पोरेरी बेसिस पर अगर वैकेंसीज हैं, लेकिन आपको इससे एक्सपीरियंस मिलने वाली हैं, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको दी जाएगी, साथ में आपको 25,000 पर मंथ सैलरी रहने वाली है। ये है फुल डिटेल्स। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए चैनल पर बने रहे और हमारे व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कीजिए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं, जहां पर आपको लेटेस्ट अपडेट्स हर बार मिलती हैं।